Hey guys, welcome back to our video. So कल डंकी का ट्रेलर रिलीज़ हुआ जिसे काफ़ी मिक्स रिएक्शन मिले। Um, जो एस आर के फैंस हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, लेकिन कुछ फैंस ऐसे जो उन्हें पसंद भी नहीं आया। आप ट्विटर पे जाके चेक कर सकते हो, जिन्होंने डिज़ास्टर करके ट्रेन भी चलाया था। पर ऐसा क्यों है? आखिर आखिर डंकी मूवी का इतना लो बस क्यों है ग्राउंड रियलिटी पे? देखो, शाहरुख खान के फैंस कितना भी आ, कहे कि आ, ये मूवी हज़ार करोड़ जाएगी, ये मूवी तीसरी एस आर के की मूवी होगी जो ब्लॉकबस्टर होगी। देखो, नो डाउट डंकी का ट्रेलर डिसेंट है, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था नहीं उसमें, मैं नहीं बोल सकता है कुछ बहुत ही अलग देख लिया उसमें। बट इन ग्राउंड रियलिटी अगर आप चेक करोगे ना, उतनी हाइप नहीं है जस्ट लाइक पठान और जवान के वक्त थी, क्योंकि वो एक्शन मूवीज़ थी तो एक्शन मूवीज़ लोग ज़्यादा पसंद करते हैं देखना। ये क्लासिक ड्रामा मूवी होगी जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म के लिए काफ़ी अच्छी होगी, वहाँ पे काफ़ी अच्छी चलेगी। बट थिएटर में चलना, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करना काफ़ी मुश्किल लग रहा है। ग्राउंड लेवल जो बज़ होता है वो बिल्कुल ही बिल्कुल ही कम है डंकी का। आप बुक माई शो पे इंटरेस्ट चेक कर सकते हो, इज़ ओनली वन फोर्टी के। वही इसके साथ रिलीज़ होने वाली सलार का interest rate seven lakh twenty thousand के ऊपर चला गया है, जो दर्शाता है कि ग्राउंड लेवल लोग कितने एक्साइटेड है सलार के लिए देखने के लिए। बट अदर हैंड डंकी लिए डंकी के लिए वो एक्साइटमेंट दिख नहीं रही है लोगों के बीच में। I am D B की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट में भी डंकी सेकंड नंबर पे है, जिसका इंटरेस्ट रेट 15.3 या 4 समथिंग है। वही सलार का 37.3, ऑलमोस्ट 22% ज़्यादा है, 22%। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि डंकी की ग्राउंड रियलिटी बहुत लो बज़ है, उसका बहुत लो बज़ है। ऐसा क्यों है? आप नीचे कमेंट कर सकते हो। और क्या लगता है आपको, क्या डंकी वही बॉक्स ऑफिस कलेक्शन दोहरा पाएगी जो पठान और जवान ने किया था? But I I I clearly doubt, उतना तो नहीं होगा यार। I mean Dunki का life time collection minimum five hundred to six hundred crore हो सकता है अगर मूवी अच्छी निकली तो, वरना 200-300 तक निपट जाएगी ये भी। होप सो। मिलते हैं अगली वीडियो में।